फिलिस्तीन को लेकर जो सूरत हाल है और भारत की तमाम बड़ी राजनीतिक पार्टियों ने चुप्पी साध ली है, आप एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, आपका इसमें क्या कहना है?
तमाम राजनीतिक दल जो है, जो खुद को सेकुलर कहती हैं या खुद को कहती हैं कि जो फ़लस्तीन के पक्ष में है, लेकिन वो दबी ज़बान पे कहाँ पे कह रही हैं, किसको कह रही हैं, ये पता नहीं चल रहा है। एकमात्र एकमात्र कम्युनिस्ट लोग, वामपंथी लोग, इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाने वाले लोग अपना हाथ में अपना परचम लेकर, झंडा लेकर, रास्ते में उतर कर फ़लस्तीन के पक्ष में खुलेआम खड़े होने का काम कर रहे हैं। बाकी लोग धोखा देने का काम कर रहे हैं। बाकी लोगों का सवाल, ये सवाल उनसे आपको पूछना होगा जो बड़े अक़लियतों की हमदर्द बन, बनती हैं, जो सर में दुपट्टा लगा लेती हैं। ये झगड़ा किसी मुसलमान और यहूदी का झगड़ा नहीं है। ये झगड़ा फ़लस्तीन के अधिकार का झगड़ा है, ये झगड़ा फ़लस्तीन के ज़मीन का झगड़ा है, ये झगड़ा फ़लस्तीन के अवाम के हुकूक का झगड़ा है। इस झगड़े में अमेरिका इसराइल को मदद कर रहा है, अमेरिका इसराइल को मदद कर रहा है और इसराइल बेकसूर को आज लगभग कई सालों से रोज़ की तरह, रोज़ रोज़ बरोज़ एक एक को एक फ़लस्तीनियों को मौत के घाट उतार रहा है और पूरा इंसानी कौम चुप से बैठा है। कम्युनिस्ट लोग, वामपंथी लोग, इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाने वाला लोग पूरे दुनिया में इसका एहतजाज कर रहा है, लेकिन यहाँ जो लोग खुद को सो कॉल्ड सेकुलर कहते हैं वो नज़र नहीं आ रहे हैं। उनके नेताओं से पूछिए कि भैया आप अपना झंडा लेकर रास्ते पर क्यों नहीं उतर रहे हैं? ये क्या मुसलमानों का मूवमेंट है? ये मुसलमानों का मूवमेंट नहीं है, ये इंसानियत पे हमला है। ये वहाँ वो, वो फ़लस्तीन के इंसान आज इसराइल के कब्ज़े में है। एक वक्त में हिंदुस्तान भी ब्रिटिश के कब्ज़े में था। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई या वो लोग जो किसी धर्म को नहीं मानते, जैसे भगत सिंह, सारे लोगों ने मिलकर इस लड़ाई को लड़कर इस देश को आज़ाद किया। वो भी अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं। वामपंथी लोग, इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाने वाले लोग उनके साथ हैं। बाकी लोगों से पूछिए वो किन के साथ खड़े हैं, आरएसएस के साथ खड़े हैं या फ़लस्तीन के हुकूक के साथ खड़े हैं?
आप लोग वामपंथी है, वामपंथी आमतौर पे चाइना का साथ देते हैं और चाइना हमेशा अमेरिका विरोधी रहा है। चूँकि अमेरिका इस इसराइल के साथ है, तो क्या आप लोग इसलिए आप लोग प्रो चाइना इसलिए आप लोग फ़लस्तीन की हमायत की बात कर रहे हैं?
कौन बोला चाइना और आपके साथ रहते हैं, मतलब नहीं समझा। तो चाइना से क्या बहस है यहाँ पे? यहाँ पे हमारा एक विचारधारा है, हम मजलूमों के साथ रहने वाले लोग हैं, कमज़ोरों के साथ रहने वाले लोग हैं, जिन पे जुल्म होता है उन उनके साथ रहने वाले लोग हैं, जो जुल्म करता है उसके खिलाफ रहने वाले लोग हैं। यहाँ चाइना का कोई बहस नहीं है। और अमेरिका इस दुनिया में इस दुनिया में इंसानियत का दुश्मन है, इसलिए हम लोग उसके खिलाफ हैं। अभी देख सकते हैं आप अपने नज़रिए से देखें ना कि अमेरिका किसके साथ खड़ा है, जुल्म करने वाले के साथ खड़ा है या जुल्म जिस पर हो रहा है उसके साथ खड़ा है। अमेरिका जो जुल्म कर रहा है उसके साथ खड़ा है। अमेरिका शुरू से ही, जब तक जब जब से अमेरिका का ये चेहरा मार्किंग साम्राज्यवाद का आप देख रहे हैं, तब से वो हमेशा जुल्म करने वालों के साथ खड़ा है और हम लोग जिस पे जुल्म होता है, जो कमज़ोर है, उसके साथ खड़े रहते हैं।